बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आज का टॉपिक बड़ा इम्पोर्टेंट है और बड़ा रिक्वेस्ट पे इसको मैं एड्रेस कर रही हूँ। लोग ये समझते हैं कि सोशल अगर बच्चा हमारा इंटरेक्ट नहीं कर रहा तो उसमें कॉन्फिडेंस की कमी है। इस चीज़ को अपने जहन से निकाल दें और उसको सेपरेट करें। सोशल इंटरेक्शन का कॉन्फिडेंस से कोई ताल्लुक़ नहीं है। कॉन्फिडेंस, बहुत से ऐसे कॉन्फिडेंट बच्चे देखे जाते हैं जो सोशली इंटरेक्ट कर ही नहीं पाते हैं। उसकी क्या वजूहात होती हैं और उनको इस, इसके लिए प्रिपेयर कैसे किया जा सकता है कि वो सोशली किसी गैदरिंग में जाके बच्चों के साथ इंटरेक्ट कर सके। तो आ, सबसे पहले तो उसके लिए आपको करना ये है कि बच्चे को आई कांटेक्ट करके बात करने का आदी बनाना है। उसके लिए ज़रूरी है कि जब आप बच्चे को आवाज़ देते हैं, अमूमन देखा ये जाता है कि आपने बच्चे का नाम लेके उसको बुलाया और दो कमरे छोड़ के ही आपने, वो बच्चा दूर बैठा हुआ है, आपने वहीं से पूरा मैसेज कन्वे कर दिया, टीवी क्यों देख रहे हो, सारा टाइम वेस्ट हो रहा है, जाओ जाके पढ़ाई करो, और ये सारी बात हो रही है इतनी फासले से काफ़ी। आप जब आवाज़ दें तो जब तक बच्चा अपना काम छोड़ के आपके साथ आई कांटेक्ट करके मुखातिब नहीं हो जाता उस वक्त तक आप अपनी बात ना कहें, आप सिर्फ नाम लेते रहें हल्के से। और फिर जब वो आपकी तरफ मुखातिब हो, भले ही उस अगर आदत नहीं है तो वो टाइम लेगा, झुंझलाएगा कि बोलें मैं सुन तो रहा हूँ, नो, आओ करीब आओ और आके मेरे साथ आई कांटेक्ट करके फिर बात करो, मैं क्या कह रही हूँ तवज्जो से सुनो। और इसी तरह आपको भी उसकी बात सुननी है। तो ये जो आई कांटेक्ट होता है ना, ये एक्टिव लिसनिंग की हैबिट को डेवलप करता है कि आप अगर सुन रहे हैं तो किसी की बात बहुत गौर से सुन रहे हैं। तो इस चीज़ का आप ख्याल रखें कि बच्चे से दूर से बात ना करें। उसमें आपकी बॉडी लैंग्वेज बहुत मैटर करती है, ये कॉम्प्लीमेंट करता है जो आपकी वर्बल कम्युनिकेशन होती है, उसके साथ साथ आपकी बॉडी लैंग्वेज, आपके फेशियल एक्सप्रेशंस और आपके आई कांटेक्ट, ये सारी चीज़ें एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करती हैं ड्यूरिंग द कॉन्वर्सेशन। तो बच्चा अगर बाहर जाके तभी ये सब कुछ इंटरेक्ट कर सकता है जब उसकी आदत घर से पड़ना शुरू होगी। उसके बाद दूसरा काम आपको ये करना है कि उसकी फेवरेट्स पर उससे बात करनी है ताकि बच्चा खुलकर बोलने का आदी हो। मिसाल के तौर पर हम जब भी बात करते हैं, या तो ज़्यादातर बात जो है वो पढ़ाई और स्कूल और होमवर्क और कारी साहब और इन सब चीज़ों के बारे में हो रही होती है, लेकिन आपको उन टॉपिक्स पे बात करनी है जो बच्चे के फेवरेट हों। और बच्चे, क्योंकि हमें ख़ुद नहीं बोलना है, हमें बच्चे की आदत डालनी है कि वो बोले और वो उसकी बोलने में मेच्योरिटी आए। तो वो किस तरह हो सकता है, उसको बोलने का मौका दिया जाएगा तभी तो वो बोलेगा। तो उसके लिए ज़रूरी है कि उसके फेवरेट टॉपिक को डिस्कस करें ताकि वो खुल के उस पर बात करे और बोले। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। प्लस आप जब फैमिली डिस्कशन में बैठे हुए हों तो उससे उसकी राय लें, ओपिनियंस लें। चाहे आप कोई एडल्ट टॉक पर ही हो, आपकी हो, आप किसी अपने मसले पर बात कर रहे हो, उसमें भी आप उसकी राय लें, उसकी ओपिनियन को वैल्यू दें। ये वो चीज़ है जो सबसे ज़्यादा हेल्पफुल होती है सोशल इंटरेक्शन में। उसकी मैं आपको वजह बताती हूँ। आपसे जब बच्चे ने अपनी राय का इजहार किया, बेशक कोई बहुत ही मुहमल बात उसने की, लेकिन आपने उसकी राय को वैल्यू दी। एक तो आपने उसके आई कांटेक्ट को अप्रिशिएट किया सबसे पहले, उसके बाद आपने कहा कि तुमने बात बहुत अच्छी कही और मैं ज़रूर इस बारे में कंसिडर करूँगा, सोचूंगा और मैं ये काम जो है इसको अप्लाई करने की कोशिश करूँगा। तुम्हारी बात बहुत अच्छी थी, तुम अच्छी बातें करते हो। उसके अंदर ये चीज़ जो कॉन्फिडेंस पैदा करेगी, बाहर जाके ये चीज़ उसके माइंड में होगी कि मैं अच्छी बात करता हूँ। जिस बच्चे के माइंड में ये बात होती है कि मैं अच्छी बात करता हूँ, वो खुल के जाके बाहर बात करता है। उसको उस चीज़ पे कॉन्फिडेंस होता है कि ये बात मेरे बाबा ने मुझे बताई थी कि मैं बात अच्छी करता हूँ, तो मैं कहीं भी जाके कोई भी बात कर सकता हूँ। तो इस चीज़ का एहसास जब बच्चे को होता है फिर वो खुलकर बात करता है। उसमें आपको क्या करना है, आपको बच्चे को एनवायरनमेंट देना है, वो माहौल देना है जहाँ पे जाके वो लोगों से बात कर सके। अब इस माहौल में भी देखा ये जाता है कि जो मदर्स हैं या तो वो बाद में कमेंट कर रही होती हैं, तुम्हें उसको ये कहना चाहिए था, तुमने ये क्यों नहीं बोला उसको, ऐसी बात बोलते उसने देखो फ़लाँ बात बोली थी, तुम उसका ये जवाब देते। ऐसी कोई कमेंट आप ना करें, क्योंकि फिर उसका ये चीज़ उसका कॉन्फिडेंस किल कर देगी और वो आगे बढ़ के पहल नहीं करेगा, बल्कि उसके माइंड में ये चीज़ होगी कि मुझे पता नहीं क्या बात करनी है जिससे माँ खुश हो जाए, पता नहीं यहाँ पे किस चीज़ की ज़रूरत है बात करने की, क्योंकि माँ घर पे सर पे खड़ी हुई जो है वो सुन रही है। ना आप उस वक्त कोई बच्चे को लुक़मे दें खड़े होके कि बेटा ये भी तो बताओ, बेटा ये भी तो तुम बोलो, उससे भी बच्चा कॉन्शियस होने लगेगा और कंफ्यूज होगा कि मुझे क्या बात करनी है और क्या नहीं करनी। उसको अपने विजडम लेवल से डिसाइड कर लेने दें कि मुझे किस बारे में बात करनी है और किस बारे में नहीं करनी। ये बहुत अहम बात है और ऐसा ना करें जब बच्चा सोशली इंटरेक्ट कर रहा हो, ख़ुद को आप टू स्टेप्स पीछे रखें ताकि वो कॉन्फिडेंटली लोगों को, अगर सपोज़ वो कोई गलत बात बोलता भी है और लोगों का कोई कोई आ, समझे रद्द-अमल आता भी है, उसको फेस कर लेने दें लोगों को। इन्हीं लोगों के बीच उसको बड़े होना है। उसमें आप उसको फैसिलिटेट कुछ इस तरह कर सकते हैं कि आ, उसको इमोशंस की पहचान कराएं। कब तुम्हें गुस्सा आता है, कब तुम उदास हो जाते हो, तुम खुश क्यों होते हो, या तुम्हें डर कब लगता है। ये सारे वो इमोशंस हैं जिसकी पहचान आप उसको कराएंगे तो उसको अपने बारे में अवेयरनेस होगी और वो फिर उसी हिसाब से लोगों के इमोशंस का ख्याल रखेगा बात करते हुए। ये चीज़ बहुत इम्पॉर्टेंट है। आई होप कि इस इस चीज़ को आप लोग अब आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि सोशली बच्चे को इंटरेक्टिव किस तरह से बनाया जा सकता है। बहुत जल्द इंशाअल्लाह बहुत अच्छे मौजू पे आप लोगों से बात करूँगी। जज़ाकल्लाह।